तो दोस्तों, इस टाइम बहुत सारे एंड्रॉइड यूजर्स के साथ एक कॉमन प्रॉब्लम आ रही है। उनकी mobile phone की डिस्प्ले पर कुछ इस तरीके से लाइनिंग की प्रॉब्लम आ रही है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, मैं अपने mobile phone में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करने जाऊं, यहाँ पर मैं प्ले स्टोर को ओपन करने जाऊं तो कंटिन्यू आपको मेरे mobile phone ki screen par lining की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो जैसे ही यहाँ पर मैं प्ले स्टोर से बैक आने के बाद किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करने जाऊं, यहाँ पर मैं कर दूंगा गूगल को ओपन, तो जैसे ही आपके सामने गूगल को ओपन करूं तो कंटिन्यू आपको मेरे mobile phone ki screen par lining की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो जैसे ही यहाँ पर मैं गूगल से बैक आने के बाद आप किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करने जाऊं, यहां पर मैं क्रोम को ओपन करने जाऊं तो कंटिन्यू आपको मेरे क्रोम पर भी यहां पर screen lining की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, यहां पर मेरे mobile phone ki screen पर व्हाइट कलर की लाइन आ रही है, वहीं कुछ लोगों की mobile phone ki screen पर ग्रीन कलर की लाइन आ रही है, वहीं कुछ लोगों की mobile phone ki screen पर पिंक कलर की लाइन आ रही है, वहीं कुछ लोगों की mobile phone ki screen पर ब्लैक कलर की भी लाइंस पड़ रही है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, ऐसे में ना ही मेरा mobile phone कहीं नीचे गिरा है ना ही पानी में गिरा है, तो ऑटोमेटिक से अपडेट करने के बाद कुछ इस तरीके से मेरे mobile phone ki screen पर ये लाइनिंग की प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola या वन प्लस का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके mobile phone में भी Display lining की प्रॉब्लम आ गई तो आज के इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं। डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग नहीं बताऊंगा, वो पुरानी हो चुकी है, हर mobile phone में वर्क नहीं करी। तो आज की इस वीडियो में आपको तीन न्यू ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने को मैं गारंटी के साथ कहता हूं हंड्रेड परसेंट लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको अपने फोन में लाइव प्रूफ के साथ लाइनिंग की इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो कौन सी वो तीन सेटिंग है, आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं।
तो जैसा कि आप देख रहे होंगे इस टाइम आपको मेरे mobile phone ki screen पर कोई भी लाइनिंग की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही होगी। तो यहाँ पर अब मैं किसी भी एक ऐप को ओपन करने जाऊं, जैसे कि आप देखें मैंने प्ले स्टोर को ओपन किया तो कंटिन्यू आपको यहाँ पर भी कोई भी लाइनिंग की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो जैसे मैं प्ले स्टोर से बैक आने के बाद यूट्यूब को ओपन करूंगा तो यूट्यूब पर भी आपको कंटिन्यू यहाँ पर कोई भी लाइनिंग की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो कैसे मैंने अपनी उन तीन सेटिंग की मदद से लाइनिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व किया, तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों यहाँ पर आपके लिए सबसे पहली इंपॉर्टेंट सेटिंग क्या है, आपको अपने mobile phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने mobile phone में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, तो सेटिंग यहाँ पर बिल्कुल सेम रहने वाली। तो जैसे ही आप अपने mobile phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको टॉप कॉर्नर पर ऊपर सर्च बार देखो तो आपको डायरेक्ट सर्च बार में सर्च करना होगा आर ई एस ई टी, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च कर देंगे तो ध्यान रहे यहाँ पर आपको अपने mobile phone को रीसेट नहीं करना है। ऐसे में अगर आपने अपने mobile phone को रीसेट कर दिया तो आपके mobile phone का सारा डेटा वॉश हो जाएगा। हमें अपने mobile phone का डेटा वॉश नहीं करना है, हमें अपने mobile phone ki screen lining की प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च कर देंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आपको होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो अगेन आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपको सेंटर वाला रीसेट ऑल सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो अगेन आपको यहाँ पर सिक्योरिटी पैटर्न मांगे, जो भी आपने सिक्योरिटी पैटर्न रखा होगा उसको लगा देना है। तो जैसे ही आप लगा देंगे तो अगेन आपको नीचे रेड कलर में रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो अगेन आपको एक बार और रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। ये देखिए आपकी सेटिंग यहाँ पर रीसेट हो रही है, थोड़ा आपको वेट करना है। देखिए आपके दिखा रहा है सिस्टम सेटिंग है भी रीसेट, ये आपकी सिस्टम सेटिंग है जो रीसेट होगी, बाकी आपके mobile phone में कुछ भी डेटा यहाँ से डिलीट होने वाला नहीं है। तो जैसे ही आप अपनी सेटिंग को रीसेट कर देंगे, फिर आपको यहाँ से बैक आ जाना है mobile phone की होम स्क्रीन पर। तो होम स्क्रीन पर आने के बाद ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने mobile phone में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग क्या करनी है, तो दोस्तों ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने mobile phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद वापस से सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे फीचर आएंगे, वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर मुझे दिख रहा है ऐप्स का आइकन, तो हो सकता है आपको नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने mobile phone की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने mobile phone की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके mobile phone की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको अपने mobile phone की सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। तो हर mobile phone में कंपलसरी सेटिंग नाम का ऑप्शन होता है, तो आपको स्क्रॉल करना है, कहाँ गया मेरा सेटिंग नाम का ऑप्शन। जैसे ही यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा तो कहाँ गया, जैसा कि आप देख रहे हैं सिक्योर पेमेंट के नीचे आ गया मेरा सेटिंग। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो अगेन आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे फीचर होंगे, ओपन का, फोर स्टॉप का, डिसेबल का, manage notification, permission, data usage, storage usage. तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे बॉटम में होगा क्लियर कैची, तो आपको क्लियर कैची के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको एक स्टेप बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको टॉप कॉर्नर पर सेंटर में दिख रहा होगा फोर स्टॉप, तो आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करना है। तो आप रिडायरेक्ट बैक होकर mobile phone की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर सेकंड। अब आपको अपने mobile phone में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है। तो दोस्तों आपको अपने mobile phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी आपके mobile phone का ऑन ऑफ वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा मेरे पास एक सैमसंग का डिवाइस है, तो यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट आ रहा है। हो सकता है आपके पास किसी और कंपनी का डिवाइस हो तो आपको रिस्टार्ट की जगह रिबूट आए। तो लास्ट सेटिंग आपको यही करनी है, आपको अपने mobile phone को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट कर देना है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा रिस्टार्ट या रिबूट करने से आपके mobile phone में कोई भी डेटा डिलीट होगा। डेटा आपके mobile phone में तब डिलीट होता है जब आप अपने mobile phone को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके mobile phone में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होता। तो जैसे ही आपका फोन रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद ओपन होकर आ जाएगा, अभी आपके mobile phone में लाइनिंग की प्रॉब्लम सॉल्व होगी। अब आपको अपने mobile phone को वापस से लॉक कर देना है। जैसे ही आप लॉक करेंगे कितने टाइम के लिए लॉक करना है, बराबर आपको 10 मिनट के लिए आपको अपने mobile phone को लॉक कर देना है। तो जैसे ही आपके 10 मिनट हो जाएंगे, ठीक 10 मिनट के बाद आपको अपने mobile phone को लॉक ओपन करना है। तो जैसे ही ओपन करेंगे अब धीरे धीरे आपके mobile phone में लाइनिंग की प्रॉब्लम रिमूव होना लग जाएगी। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से इन तीन सेटिंग की मदद से आप भी जो अपने mobile phone में screen lining की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इंफॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.